शिखर धवन भारतिय क्रिकेट टीम के एक खिलाडी है शिखर धवन का जवन्म दिसंबर 1985 को दिल्ली में हुआ था इनके पिता का नाम महिंदर पाल धवन तथा माता का नाम सुनैना धवन है एक बहन श्रेश्ठा है इन्होंने अपनी पढ़ाई सेंट मार्क्स सीनियर सेकेंडरी पबलिक स्कूल पस्चिम विहार दिल्ली से पूरी की शिखर धवन ने विकेट कीपर के तौर पर क्रिकेट कलब जोईन किया था बाद में उन्होंने विकेट कीपिंग छोड़ कर बैटिंग पर ध्यान केंदरित किया शिखर धवन ने क्रिकेट छोड़ने का लगभग मन बना लिया था जब लगातार उनसे जूनियर नैशनल टीम के लिए चुने जाते रही थे शिखर धवन जिम में वर्काउट करना बेहत पसंद करते हैं उनके अनुसार जिम जाने से ध्यान केंदरित होता है और इससे अच्छा खेलने में सहायता मिलती है धवन एक मैगजिन दा मैन के कवर पर आ चुके हैं साथ ही साथ उनकी फैशन में खास रुची है शिखर धवन ने अपने अंतरष्ट्रे एक दिवस्य केरियर की शिरुआत 2010 में और चलाफ की थी उन्होंने अपने टेस्ट केरियर की शिरुआत भी और चलाफ 2013 में की थी जिसमें उन्होंने 85 गेंदों पर 100 रन बना कर किसी भी खिलाड़ी के दुआरा अपने पहले मैच में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया था धवन और उनकी पतनी आईशा मुखर जी ने एक दूसरे को जानने की शिरुवात फेस्बुक से की थी आईशा मुखर जी एक बंगाली पिता और ब्रिटिस मा की संतान है और इसी वजह से वह बंगाली धारा प्रवा बोलती है शिखर धवन की पतनी आईशा की खेलों में विशेश रुची है और वह स्वयम भी शौकिया तोर पर मुक्के वाजी करती है शिखर धवन और उनकी पतनी आईशा मुखर जी को फेस्बुक पर मिलाने का श्रय हर बजन सिंग को जाता है धवन के साथ आईशा की दूसरी शादी है उनकी पहली शादी से दो बेटिया रिया और आलिया है आईशा शिखर धवन से 12 साल बड़ी है और इसी वज़े से शिखर को आईशा के माता पिता को शादी के लिए राजी करने में कावी मुश्किलों का सामना करना पड़ा क्योंकि वह उम्रु के अंतर को एक बड़ी समस्य समझते थे आईशा शिखर धवन ने 2009 में ही सगाई कर ली थी पर उन्तु शिखर क्रिकेट कैरियर पर पूरा ध्यार लगाना चाहते थे और इस कारण में उने शादी 2012 में की थी शिखर धवन से आईशा की शादी के बाद इंटरनेट पर बहुत प्रसिद्ध हो गई थी और उनकी संदर्ता खास चर्चा का विशय बन गया था शिखर और आईशा टैटू के शौकीन है शिखर के बाए हाथ पर और आईशा की पीट पर टैटू बने हुए है आईशा आउस्ट्रेलिया में रहती है और उनकी मा ब्रिटिश है बावजुद इसके शिखर धवन के हिसार से रह काफी धर्मिक हैं 2004 में शिखर धवन की पतनी आईशा ने एक बेटे जोरावर को जनम दिया था तो ये थी शिखर धवन से संबंदित कुछ जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद